हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल अंकिता स्टैनेटिस आप लोग का स्वागत है तो तच्छा के इन पास समस्या से दूर करने में फायदा करता है अंगूर तो इस तरह बनाई है फैस्पेक तो मैं आज आपके लिए लाई हूं अंगूर का फैस्पेक तो चले मैं बताती हूं तो सबसे पहले मैंने एक कटोरी ले लिया है तो अंगूर के जैसे सीजन चल रहे हैं तो सर्दिया में अंगूर के सेवन तमान लोगों को पसंद आता है अंगूर की कई प्रकार के होते हैं लाल, काला, पीला, हरा रंग के तो मैंने ये कुछ अंगूर ले लिया है और अंगूर स्वास के लिए भी लाब के साथ-साथ तचा के लिए भी लाब डाएग होता है तो हम ये अंगूर के रस को हम निकाल लेंगे अंगूर के फैस पेक से अपने स्कीन को दमकते नजर आती है इसके उपयोग से आपके स्कीन कोमल तचा और निखार तचा नजर आती है साथ ही इसके प्रयोग से सन बन से भी बस सकते है तो और दाग धबेक के भी आसानी से कम कर सकते है तो क्यों न हम बनाए अंगूर के फैस पेक तो मैंने ये तीन अंगूर लिया है उसको अच्छे से हम उसके जूस को निकाल लिया है कि बहुत आसानिक से निकल जाता है अंगूर के जूस तो मैंने आपको रिसेंडी एक वीडियो ही डाला था नेक्स वीडियो था हो मेरा अंगूर का एक क्लीन अप बताया था मैंने तो हमने ये तीन अंगूर के रस निकाल लिया है देखिए फिर इसे हम एड करेंगे हाफ टेबूल स्पून सेहद अंगूर में पोटेसयम सलफिट मैंगनेशियम और आईड़न से भरपुर मातर में पाया जाता है इसमें जल की मात्रा पत्चुण मात्रा में पाई जाती है आईए स्कीन के लिए अंगूर की यह फायदे मान फैस बेक क्यो ना हम इस्तमाल करें तो मैंने यह हनी के अच्छे से मिक्स कर लिया है अब इसमें हम एक हाप टेवूस इसमें बेसान एड कर लिया है और बेसान को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो हमारा ये फैस पैक बन कर रेडी हो जाएगा अंगूर का फैस पैक जो कि बहुत फायदे मन करता है मैं इसके सारे आपको बेनिफिट भी बता दी हूँ दाग धबे दूर हो सकते हैं अंगूर से कई बर दाग धबे के वज़े से आपके चेहरे की खुबसुती नजर नहीं आती है और दाग के वज़े से चेहरे खराब दिखने लगते हैं अंगूर में साइट्रिक एसीड पाया जाता है जो कि स्कीन को अच्छे से साफ करकर उन्हें बेदंग बनाती है इसके अलावा इससे तो चाकी निखार भी आती है ऐसे करें यहां उपियोग तो सबसे पहले आप चेहरे को अच्छे से धो ले या तो आपके पास कोई क्लीन अप है तो क्लीन कर ले अच्छे से अपने चेहरे को और हम आप यह फैस पैक लगाएंगे अपने चेहरे में अंगूल के और भी कुछ फायदे में बता देती हूं स्कीन इंफ्यक्शन को रखे दो, कई बड़ हमें स्कीन के इंफ्यक्शन in大gen के बारे में पता नहीं चलता है और ध confidence के बजह से आपके स्कीन में racist और दाने आने लगते हैं अंगूल के इस्तमार से आपके स्कीन में सक्णर मन को समस्या से राहत मिलती है अंगूल के फैस्पेक से जिवानों रोधक और एंटी वारल गुन होते हैं इसके मदद से आपके स्कीन को साफ नजर आते हैं संबन से करे ठीक कई वर संबन के वज़े से तचा में लाल और चिकते और रेसेस होने लगते हैं जिससे के वज़े से स्कीन में लाल होते हैं इसके अलावा संबन वाले हिस्से में तेजी से खुझली भी होती है अंगूर का फैस पेक का इस्त्माल करेंगे तो आप सन बंग की समझ्चे से आराम पा सकते हैं साथी साथ इसमें क्लींजन पाये जाते हैं जो कि चेहरे के रंगत सुधारती है और खुझली भी इसे राहात मिलाती है कर लिया है इसे हम पंद्रमीट के लिए छोड़ देते हैं और इसे ड्राय होने देते हैं हलके से तो आप देखिए पंद्रमीट हो चुका है तब हम हातों से हलके हाँ से मसाज करेंगे इसे और इसको हमें नॉर्मल पाइंच से ही धोना है तचा को कोमल बनाता है अंगूर कई वर हमारे स्कीन निखार और साब भी नजर आता है लेकिन तचा के कोमल और मुलायम नहीं रहता है जिसके वज़े से स्कीन की रूखे और वेजान नजर आने लगे इसके लिए आप अंगूर का ये फैस बेक जरूर ट्राय करें या उपयो हम आप ये विविरल या से आपके फैस को मुलाय मैं यह बना सकते हैं今日は कोमल स्किन के लिए आप अंगूर को उस्थ दाने को पीछ कर भी अपने मसाज कर सकते हैं और इसे थंडे पार्मे से हम धो लो हुड़ेंगे आप इसे हपते में दो बार इस्तवाल कर सकते हैं तो अब में धो लिया है तो देख सकते हैं मेरे फेस में ग्लो आया है कितने अच्छे तो आप यह जरू ट्राइक करें तो फ्रेंस चैनल में अगर नए है तो चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और सेल कीजिएगा बैल को दावाना तो बिलकुल ना होने तक हम नेटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो फिर मिलते हैं फ्रेंज तो बाई फ्रेंज टेक के यार